पाली दो नवंबर। जिला कलेक्टर अंशदीप के निर्देश पर त्योहारी सीजन को देखते हुए खाद्य पदार्थ में मिलावट करने वालों के खिलाफ चलाए जा रहे शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत सोमवार को उपखंड स्तर पर गठित टीम ने शहर के केशव नगर स्थित कोल्ड का आकस्मिक निरीक्षण किया। आईएएस एवं उप जिला कलेक्टर उत्सव कौशल ने बताया कि अभियान के तहत गठित टीम ने केशव नगर स्थित माचा मुंडा एवं हेमंत वागोरिया कोल्ड स्टोरेज का निरीक्षण किया, जहां दोनों ही कोल्ड स्टोरेज में रखे उत्पाद सही पाए गए। उन्होंने बताया कि इस विशेष अभियान के तहत दूध, मावा, पनीर व अन्य दुग्ध उत्पाद, आटा, बेसन, खाद्य तेल वही के अलावा सूखे मेवे, मसालों और बाटवू माप की जांच भी की जाएगी। वहीं मिलावट करने वालों के विरुद्ध सख्त कार्यवाही की जाएगी ताकि किसी भी स्तर पर मिलावट का गंदा खेल नहीं हो तथा लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ को रोका जा सके। इसी तरह खाद्य पदार्थों में मिलावट की सूचना बाबत प्राप्त शिकायत पर फूड सैंपल लेकर नमूने की फूड टेस्टिंग लैब में जांच करवाकर उसके परिणाम प्राप्त होने पर प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी। सूचना देने वालों की पहचान गोपनीय रखी जाएगी। इस मौके पर तहसीलदार पाली पंकज कुमार जानन, रसद विभाग प्रवर्तन अधिकारी जितेंद्र सिंह आशिया, जिला दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ पाली के उप प्रबंधक एस पी गहलोत, नरेंद्र कुमार आदि मौजूद रहे।